एक रोज देवराज इंद्र के मन में एक बड़ा सा शिवालय बनाने की इच्छा जागी। उन्होंने अपने सभी सैनिकों को शिवालय बनाने के लिए एक अच्छी सी जगह ढूँढने को कहा।
हमें एक भव्य विशाल शिवालय बनवाना है और हम चाहते हैं कि इसके लिए अच्छी सी जगह खोजी जाए।
कई दिनों तक जगह तलाश करने के बाद एक अच्छी सी जगह शिवालय के लिए चुन ली गई। राजा ने वहाँ शिवालय बनाने की इजाज़त दे दी और मंदिर बनाने का निर्माण कार्य शुरू हुआ। राजा ने उस शिवालय का निर्माण कार्य अपने ही राज्य के एक बड़े मंत्री को सौंपा। मंत्री ने अपनी देखरेख में मजदूरों से खुदाई शुरू करवाई। खुदाई करने के वक्त उस जगह से शिवजी की एक जादुई सोने की मूर्ति मिली।
अरे वाह, सोने की मूर्ति, ये तो पूरी सोने की है, अच्छी खासी कीमत होगी इसकी।
उस मूर्ति को देखकर मंत्री के मन में लालच आ गया और उसने उस मूर्ति को अपने घर में रख लिया। लेकिन उन मजदूरों में से कुछ लोग तेनाली राम के खास थे, इसलिए उन्होंने जाकर मंत्री के लालच के बारे में तेनाली राम को बता दिया।
ओह, तो ये बात है, लेकिन अभी हमें सही वक्त आने का इंतज़ार करना होगा। सही वक्त आने पर वो मंत्री अपने आप उस मूर्ति को राजा को सौंपेगा।
कुछ ही दिनों में मंदिर का निर्माण कार्य पूर्ण हुआ और मंदिर के लिए राजा ने सभी मंत्रियों से कैसी मूर्ति बनाई जाए इसकी राय मांगी। लेकिन सबसे बात करने के बाद भी राजा किसी निष्कर्ष पर नहीं पहुँच पाए। तभी एक जटाधारी संन्यासी दरबार में आए।
हे मुनिवर, आपका हमारे दरबार में स्वागत है। मैं जानता हूँ महाराज, आप सब किस सोच विचार में हैं और मुझे यहाँ आपकी सहायता करने के लिए खुद शिवजी ने यहाँ भेजा है। क्या भगवान शिव ने आपको यहाँ भेजा है? हाँ महाराज, भगवान शिव ने मुझसे कहा है कि उन्होंने अपनी एक जादुई सोने की मूर्ति भेजी है और वो मूर्ति भगवान ने इस बड़े मंत्री के घर में रखी है। आप जाकर उस जादुई सोने की मूर्ति की स्थापना उस मंदिर में कर दीजिए। जादुई सोने की मूर्ति? हाँ, जादुई सोने की मूर्ति। उस जादुई मूर्ति से कभी भी इस राज्य को कोई नुकसान नहीं होगा।
इतना कहकर वो मुनिवर वहाँ से चले गए, लेकिन वो मंत्री सोच में पड़ गया।
आखिर उस मुनिवर को ये बात पता कैसे चली?
लेकिन राजा को कुछ कुछ समझ में आने लगा और उनकी नज़रें तेनाली राम को सभा में ढूँढने लगी, लेकिन वो उन्हें कहीं नज़र नहीं आए। कुछ देर बाद वहाँ तेनाली राम सामने से महल में आए, लेकिन फिर अचानक उन्हें देख सभी हंसने लगे। तभी सेनापति ने कहा,
अच्छा तो आप ही वो मुनिवर थे। आपने अपनी वेशभूषा तो उतार दी, लेकिन अपनी माला उतारना भूल गए। <laughs> हाँ, लेकिन तेनालीराम ने जो वेशभूषा ली थी वो अच्छे काम के लिए ही पहनी थी और उनकी बुद्धिमानी देखकर मैं बहुत खुश हूँ। इसलिए हम तेनालीराम को इनाम देने की घोषणा करते हैं। साथ ही मंत्री के घर से उस जादुई सोने की मूर्ति को लेकर मंदिर में स्थापित किया जाए।
उस मंत्री को अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने तेनालीराम और राजा समेत सभी से अपनी गलती के लिए माफ़ी मांगी।
महाराज, मुझे माफ़ कर दो। तेनालीराम, मुझे माफ़ कर दो। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। दरअसल मैं लालच में आ गया था, इसलिए मैंने वो मूर्ति अपने घर में छुपा कर रख ली। तुमने अपनी गलती स्वीकार कर ली, यही बहुत बड़ी बात है। मंत्री जी, मनुष्य इंसान से तो धोखा कर सकता है, लेकिन ईश्वर से नहीं। वैसे तेनालीराम, तुम्हें ये बात कैसे पता चली?
महाराज की इस बात पर तेनालीराम मुस्कुरा देते हैं। फिर राजा भी उसे देखकर मुस्कुरा देते हैं। इसके बाद उस जादुई सोने की मूर्ति को राजा ने तेनालीराम के साथ मिलकर मंदिर में स्थापित किया। भोला अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ हरिपुर गाँव में रहता था। वो गाँव के साहूकार के पास मजदूरी करता था। भोला ने अपनी बहन की शादी के लिए साहूकार से कर्ज लिया था, जिसका भुगतान वो साहूकार को कई वर्षों से कर रहा था। भोला bhagwan_shankar की बहुत पूजा करता था। ऐसे ही एक दिन मंदिर में शिवरात्रि का भव्य आयोजन था। वो पत्नी और बच्चों के साथ मंदिर पहुँचा, पर साहूकार भी वहाँ मौजूद था।
मंदिर में दर्शन करने के लिए पुण्य करने पड़ते हैं। तो जैसे कंगाल के पास ऐसा क्या है bhagwan_shankar को देने के लिए? बता, कोई दान दक्षिणा या कोई चढ़ावा?
भोला उदास मन से पत्नी और बच्चों को लेकर वापस घर की ओर चल पड़ता है। तभी
कुछ खाने को दे दो, बड़े जोरों की भूख लगी है।
भैया, ये आटे का हलवा है, अगर ये खाओ तो।
हाँ हाँ, मुझे आटे का हलवा दे दो, भूख में तो प्रसाद और भी स्वादिष्ट लगता है। क्या नाम है तुम्हारा? मेरा नाम शिवा है, मैं काम की तलाश में हूँ। क्या आप मुझे कोई काम दे सकते हो? मैं कुछ भी कर लूँगा। पर मैं तो खुद एक गरीब मजदूर हूँ, गाँव के साहूकार के पास मजदूरी करता हूँ। मैं तुम्हें भला क्या काम दूँगा? भैया, मुझे कोई भी काम दे दो, बदले में मुझे पैसे नहीं, बस रहने की जगह दे देना।
भोला शिवा की मजबूरी देख हाँ कह देता है। अगले दिन से शिवा वहीं रहने लगता है और घर के काम में मदद करता था। एक दिन भोला अपनी पत्नी माला से बोला,
माला, शिवा हमारे लिए इतना सब कुछ क्यों कर रहा है? बच्चों के लिए भी ये इतना दूध, फल, सब्जी सब ले आता है, पर कब तक हम इससे बिना पैसे दिए काम करवाते रहेंगे?
तुम एक काम क्यों नहीं करते? साहूकार से कहकर इसे भी अपने साथ काम पर लगवा लो, वहाँ तो इसे काम के बदले पगार मिल जाएगी। भोला को माला की बात सही लगी। वो शिवा को लेकर साहूकार के पास जाता है और काम दिलवा देता है। शिवा भोला के साथ अब खेतों पर भी काम करने जाने लगा। साहूकार शिवा को जो भी पगार देता वो पैसे शिवा भोला को जोड़ने के लिए रखवा देता था। भोला कई बार शिवा से कहता कि वो अपने पैसे वापस ले ले, परंतु शिवा उसे कहता कि जब वक्त आएगा ये पैसे तभी काम आएँगे। एक दिन साहूकार भोला और शिवा को किसी काम से दूसरे गांव भेजता है। रास्ते में रात हो जाती है। जंगल का रास्ता था। तभी एक शेर के दहाड़ने की आवाज आती है। भोला घबरा जाता है।
भोला भैया, आप तो bhagwan_shankar के परम भक्त हो, तो डर कैसा? और जब भक्त मुसीबत में हो तो भगवान को भी सहायता के लिए आना ही पड़ता है। आप उस पेड़ के ऊपर चढ़कर बैठ जाओ, बाकी सब मैं देख लूंगा। शिवा, मैं तुम्हें अकेला छोड़कर कैसे पेड़ पर चढ़कर बैठ जाऊं? ये भी तो सही बात नहीं है। भोला भैया, आप निश्चिंत रहो, मुझे कुछ नहीं होगा।
भोला जैसे ही पेड़ पर चढ़ने के लिए मुड़ता है, वो देखता है कि शेर उसके सामने खड़ा है। भोला शेर को अपने सामने देख डर जाता है और आंखें बंद करके ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय का जाप करने लगता है। शिवा भोला के आगे आ जाता है। शेर शिवा को थोड़ी देर तक देखता रहता है और बिना कुछ कहे जंगल की ओर चला जाता है। भोला और शिवा दोनों घर आ जाते हैं। भोला पूरी रात उस घटना को याद करता रहता है। अगली सुबह जब वो सोकर उठता है तो शिवा घर पर नहीं था। भोला आसपास में पूछता है, पर शिवा का कहीं भी पता नहीं था। वो साहूकार से जाकर पूछता है।
वो तो सुबह ही मेरे पास आया और मेरे से बोला कि अमरनाथ यात्रा पर निकलना है, इसलिए वो अपना हिसाब कर गया।
भोला घर आता है और सारी बात माला को बताता है। माला भी सुनकर बहुत हैरान होती है कि अचानक बिना बताए शिवा अमरनाथ की इतनी लंबी यात्रा पर कैसे निकल गया। भोला को कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसी रात को सपने में bhagwan_shankar भोला को दिखाई देते हैं।
भोला, उठो, तुमने मुझे पहचाना नहीं। मैं ही तुम्हारा शिवा हूँ, जिसके बारे में तुम चिंता कर रहे हो। bhagwan_shankar, आप ही शिवा हो, मैंने आपको पहचाना नहीं। ये कैसी भूल हो गई महादेव, मुझे माफ कर दीजिए। मैंने आपकी सेवा नहीं की बल्कि आपसे सेवा करवाई। आप मुझे छोड़कर क्यों चले गए प्रभु? हे महादेव, लौट आओ मेरे पास। भोला, अब तुम मेरे पास अमरनाथ यात्रा करके आओगे। मैं अमरनाथ में ही तुम्हें अपने दर्शन दूंगा।
इतना कहकर भगवान भोलेनाथ अंतर्ध्यान हो गए। अगले दिन भोला ने सारी बात माला को बताई, पर भोला इसी चिंता में था कि अमरनाथ की यात्रा के लिए उसके पास पैसे कहाँ से आएंगे। तभी माला उससे बोली, सुनो, आपको याद है ना शिवा हमारे पास पैसे जोड़ता था? इसका मतलब महादेव ने स्वयं हमारी अमरनाथ यात्रा की व्यवस्था कर दी। आपकी जय हो बाबा बर्फानी।
जय भोला भंडारी, आपकी जय हो। माला, हमारे shiv शंकर ने हमें अपने धाम बुलाया है, अमरनाथ बुलाया है।
भोला उन रुपयों से अपनी अमरनाथ यात्रा पर जाने की तैयारी करता है और साहूकार के पास कुछ दिन की छुट्टी मांगने जाता है।
छुट्टी तो तू ले ले, वो तो तेरे पैसे मैं उतने दिन के काट ही लूंगा। पर ये बता, तू अमरनाथ की यात्रा के बारे में जानता भी है? पता है कितनी दूर है अमरनाथ धाम? पैसा, कपड़ा, खाना पीना, पूरे परिवार के साथ तू कैसे अमरनाथ की यात्रा कर पाएगा? बहुत कुछ देखना पड़ता है, वहां पर पूरा पंजीकरण होता है। पूरी तरह से स्वस्थ मनुष्य ही अमरनाथ की यात्रा कर सकता है, नहीं तो रास्ते में ही रोक देते हैं। और तू ठहरा एक गरीब कमजोर, दो दो दिन तो तू रोटी नहीं खाता, रास्ते में ही गिरकर बेहोश हो गया तो वापस भेज देंगे। देख, मैं भी अमरनाथ जा रहा हूँ अपने परिवार के साथ, देख लियो, मैं अमरनाथ की पूरी यात्रा करके ही वापस आऊंगा।
भोला अपने परिवार के साथ अमरनाथ की यात्रा के लिए निकल पड़ता है। उधर साहूकार को भी अपने परिवार को लेकर अमरनाथ की यात्रा के लिए जम्मू निकलना था, पर किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था। पिछहत्तर वर्ष से ज़्यादा उम्र होने की वजह से साहूकार के पंजीकरण को स्थगित कर दिया गया। साहूकार ने मन में सोचा,
bhagwan_shankar ने शायद मुझे सबक दिया है कि उनकी यात्रा के लिए कोई गरीब या अमीर नहीं होता। वो जिस पर कृपा करते हैं वही उनके दर्शन कर पाता है। शायद भोला उनका मेरे से भी ज्यादा बड़ा सेवक है, इसलिए उसे अमरनाथ यात्रा पर जाने का शुभ अवसर प्राप्त हुआ। मैं ये क्यों नहीं समझ पाया कि भगवान तो प्रेम के भूखे हैं, उन्हें धन दौलत बड़े बड़े पकवानों से कोई मतलब नहीं। उन्हें कोई एक सूखी रोटी भी खिला दे तो उसमें भी प्रसन्न हो जाते हैं। shivshankar मुझे माफ कर दो, मैंने उस गरीब मजदूर की गरीबी का हमेशा फायदा उठाया। बस एक बार भोला यात्रा से वापस आ जाए, फिर मैं खुद उससे माफी मांगूँगा।
भोला माला और बच्चों के साथ पहलगाम पहुँचता है। वहाँ से वो पैदल ही यात्रा शुरू करता है। जय बम भोले का जाप करता हुआ वो आगे बढ़ता रहता है। चलते चलते बच्चों को भूख लगती है।
रुको तुम लोग, यहाँ इस पत्थर पर बैठो, मैं किसी से पूछता हूँ। सुनिए भैया जी, यहाँ खाने के लिए कोई सुविधा मिल जाएगी? अरे भाई, ये अमरनाथ श्रद्धालुओं के लिए लंगर कमेटियां जी जान से पलकें बिछाकर उनका सत्कार करती हैं। खाने पीने से लेकर सोने तक की सुविधा उपलब्ध करवाई जाती है अमरनाथ यात्रा के लिए। आओ मैं तुम्हें वहाँ का रास्ता बताता हूँ।
भोला ने अपनी यात्रा को भगवान भोलेनाथ के भरोसे शुरू किया था और उसे पता था कि वही उसकी ये यात्रा पूरी करवाएँगे। व्यक्ति भोला को लेकर जब लंगर कमेटी के पास पहुँचता है, भोला ने देखा अमरनाथ यात्रा में लोग जगह-जगह खाने पीने और सोने की सुख सुविधाएँ दे रहे हैं। अमीर भक्त इस कार्य में दान दक्षिणा देकर अपना योगदान देते हैं। सुबह के समय लंगर कमेटियां श्रद्धालुओं की भूख और प्यास को बुझाती हैं और रात होते ही लंगर स्थल धर्मशाला में तब्दील हो जाते हैं। श्रद्धालुओं को बिस्तर और सर्दी से बचने के लिए बुखारी भी मुहैया करवाई जाती है। अमरनाथ यात्रा के लिए उन्हें पांच पड़ाव पार करने थे। पहला पड़ाव पहलगाम उन्होंने पार कर लिया था।
बापू, अभी हमें कितनी और यात्रा करनी है? अभी कितनी दूर है अमरनाथ की गुफा? नमन, पहला पड़ाव पहलगाम में अभी हम हैं। अभी हमें चंदनबाड़ी, शेषनाग, पंचतरणी पार करना है। उसके बाद पांचवा पड़ाव अमरनाथ की गुफा है, जहां बाबा बर्फानी भोलेनाथ के शिवलिंग के दर्शन होंगे।
मतलब अमरनाथ की यात्रा के रास्ते में पांच पड़ाव आते हैं?
हाँ छाया बिटिया, पर भोले बाबा का नाम लेते जाओ तो ये रास्ता आराम से कट जाता है और ये पांच पड़ाव भी पार हो जाता है।
रास्ते भर अलग-अलग पड़ावों पर रुकते हुए आखिर भोला और उसका परिवार अमरनाथ की गुफा पर पहुंचता है। पूरा परिवार इतने सुंदर दृश्य को देखकर खुशी से झूम उठता है।
तुम्हें पता है माला, अमरनाथ को तीर्थों का तीर्थ कहा जाता है, क्योंकि यहीं पर भगवान shiv ने माँ पार्वती को अमरत्व का रहस्य बताया था।
बापू, वो देखो, कबूतर।
तुम्हें पता है छाया, ये कबूतर का जोड़ा बहुत ही किस्मत वालों को दिखाई देता है, जैसे तुमने देखा।
सब मिलकर अमरनाथ बर्फानी शिवलिंग के दर्शन करते हैं। भोला हमेशा याद बनकर रहने वाली अनमोल दृश्यों वाली अमरनाथ यात्रा करके खुशी खुशी गांव वापस आ जाता है। साहूकार भोला से अपनी गलतियों के लिए माफी मांगता है और उसे अच्छी पगार देने लगता है। दिल से bhagwan_shankar के आशीर्वाद से भोला की जिंदगी में खुशियां आ जाती हैं।